दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं दही कबाब। कृपया आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे खाने की खुशबू आप तक पहुंचती रहे।
दोस्तों तो यहाँ पे बहुत ही क्रिस्पी एंड टेस्टी दही कबाब बनाए हैं मैंने आज, आप देख सकते हैं। इसमें सिर्फ एक कप दही यूज़ किया है मैंने, सिर्फ एक कप दही में मैंने ये कबाब बनाया है। और इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये एक बड़ा बॉल, इसमें मैं डालूँगी ये एक कप दही। जैसा कि अभी लॉकडाउन चल रहा है तो दही एंड ऑल की थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है, नहीं मिल पा रहा है ज़्यादा, तो यहाँ पे सिर्फ एक कप दही और इसमें हम डालेंगे ये तीन से चार कटे हुए ब्रेड के टुकड़े। इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और एक चम्मच डालूँगी मैं इसमें बेकिंग सोडा, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वादानुसार, थोड़ा सा कटा हुआ धनिया और यहाँ पे मैं डालूँगी चार से पाँच कटे हुए पुदीने के पत्ते, दो कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला, करीब आधा चम्मच के करीब काली मिर्च, एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच के करीब चाट मसाला। इन सारी चीज़ों को अब हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरीके से। जब आप इसको मिक्स करेंगे तो जो ब्रेड है वो बिल्कुल पेस्ट जैसा हो जाएगा दही में मिलके, और आपको एक इस तरीके का आप देख सकते हैं एक पेस्ट मिलेगा बनके। यहाँ पे मैंने तेल गरम किया है। अब कबाब बनाने के लिए गोली लेके हमें इसको इस तरीके से पेड़े की तरह बनाना है, पेड़े का शेप देके, और इसको हम इस ब्रेड क्रम्स में लपेटेंगे। इससे हमारा कबाब जो है वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तेल को हमें बिल्कुल हाई हीट पे करना है स्टार्टिंग में, उसके बाद सारे कबाब डालने के बाद हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इसी तरीके से हम सारे कबाब बना के तेल में डालेंगे। और यहाँ पे आप देखिए एक मिनट के बाद हमें इसको पलट देना है। फ्लेम को मैंने अभी मीडियम कर दिया है।
इस तरीके से सारे कबाब हम पलट देंगे और मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छे से पकाना है। ये देखिए, दो मिनट बाद आप देख सकते हैं कबाब जो हैं वो हमारे बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अब हम इसको निकालेंगे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे दिख रहे हैं ये कबाब। दोस्तों, ये खाने में भी उतने ही टेस्टी हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी हैं, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से आपको दही का क्रीमी टेस्ट आएगा, अंदर से सॉफ्ट। और इसको मैंने यहाँ पे ये सर्व किया है ग्रीन चटनी और केचप के साथ। देखिए कितने अच्छे दिख रहे हैं। यहाँ पे मैंने लिया है ये ग्रीन चटनी खाने के लिए। इसके साथ ये कबाब बहुत अच्छे लगते हैं। ये पुदीने की चटनी है और इसको मैंने घर पे बनाया है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप देख सकते हैं कि ये चटनी कैसे बनाते हैं और आप ये घर पे ज़रूर बनाएं। इस पुदीने की चटनी के साथ ये कबाब एक बार ज़रूर ट्राई करें आप।
आपको ये वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching and happy cooking.